Update sponsored by Ashish Tech Skills ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। हमारे साथ विंध्य के एक ऐसे युवा हैं जिनकी पारिवारिक विरासत एक राजनैतिक रही है। सतना जिले की रामपुर विधानसभा से आपके पूर्वज विधायक रहे हैं और एक पढ़ा लिखा युवा जब राजनीति में आता है तो तमाम तरह की चुनौतियों के साथ आगे बढ़ता है। हमारे साथ हैं रोहित कान सिंह जी, जो जिला कांग्रेस में महामंत्री के पद पर हैं। हम उनसे बात करेंगे कि किस तरह की, क्योंकि रामपुर से लेकर तमाम विधानसभा सतना जिले की बात करें, क्योंकि आने वाले समय में जल्द ही विधानसभा के चुनाव भी हैं, तो हम उनसे बात करेंगे। तो पहले तो रोहित जी, बहुत स्वागत करूंगा आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, Vindhya Times का बहुत बहुत आभार।
रोहित जी, पहला सवाल यही कि एक पढ़ा लिखा युवा जब राजनीति में प्रवेश करता है, तमाम तरह की चुनौतियां होती हैं, तो क्या देखते हैं, क्योंकि राजनीतिक विरासत भी रही है, तो किस तरह की चुनौतियां और किस तरह के काम देखते हैं?
अब वैसे तो देखा जाए तो मेरे मन में सदैव ही, मैंने तो पढ़ाई लिखाई बाहर की, एमबीए किया बॉम्बे में, फिर आईसीआईसीआई बैंक और रिलायंस कैपिटल में नौकरी भी की चार साल तक। लेकिन शुरू से ही जब मैं बचपन से था कि मुझे रामपुर में रहना है, अपनी जन्मभूमि रहना है, ये शुरू से मन में प्रेरणा रही आई। उसी सिलसिले में मैं 2011 में रामपुर में आ गया। रामपुर में आने के बाद राजनीतिक करने की मन में शुरू शुरू से तो इच्छा नहीं थी, ना ऐसा कुछ परिवेश था राजनीति का, लेकिन चूँकि चूँकि राजनीतिक परिवेश पूरा मेरे परिवार का पूरा राजनीतिक परिवेश रहा है और बब्बा हमारे स्वर्गीय श्री रमाकांत सिंह जी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रहे हैं, सोशलिस्ट पार्टी के आपके विंध्य के संस्थापकों में से एक रहे हैं, तो इसलिए कहीं ना कहीं वो ब्लड में कह सकते हैं कि वो मिला। बड़े पिताजी फिर उसके बाद दो बार जनता पार्टी से और भारतीय जनता पार्टी से विधायक निर्वाचित हुए, तो कहीं ना कहीं वो खून में था समाज सेवा का और जन सेवा का। तो उसी सिलसिले के तहत रामपुर में भी राजनीतिक शुरुआत हुई, लेकिन फ़िलहाल मेरी शुरुआत कांग्रेस से हुई है और बड़े पिताजी जरूर भाजपा में थे, हैं भी अभी, लेकिन मैं कांग्रेस के बैनर तले राजनीति कर रहा हूँ।
पूर्वज आपके थे बीजेपी में थे, आप कांग्रेस में हैं। अगर रामपुर विधानसभा की बात करें, लंबे समय से कांग्रेस पार्टी को सफलता वहां नहीं मिल पा रही है, वहां से बीजेपी लगातार चुनाव जीत रही है, इसका प्रमुख कारण क्या मानते हैं?
इसका प्रमुख कारण ये मानते हैं कि राजनीति में सफलता हमारे परिवार को ज़रूर कम मिली, लेकिन लगातार सन बासठ से लेके आज 2003 तक, इधर तो अब तीन चुनावों से हमारा परिवार ने चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन बासठ से लेके लगातार अभी तक आ, हम लोग आमने सामने लड़ते रहे। तो जो स्वर्गीय गोविंद नारायण सिंह जी का परिवार था और हमारे स्वतंत्रता हमारे बब्बा स्वर्गीय रमाकांत सिंह जी के जो परिवार था, तो आमने सामने वो सोशलिस्ट पार्टी में थे वो कांग्रेस पार्टी से थे। तो लगातार आमने सामने लड़ते रहे, कभी हार जीत होती रही और उनको मौके, अधिक मौके उनको मिले। पंद्रह चुनावों में अगर वर्तमान विधायक विक्रम सिंह जी को मिला तो नौ मौके उनको मिले। दो मौके हमारे परिवार को मिले, दो मौके रामलखन सिंह जी को और दो मौके तोसर सिंह जी को मिले। लेकिन आमने सामने की धुरी हम दोनों बने रहे लगातार चुनाव लड़ते लड़ते, क्योंकि हमारे बाबा साहब ने दो चुनाव लड़ा, एक लोकसभा एक विधानसभा, बासठ का और सड़सठ का। बड़े पिताजी ने हमारे छः चुनाव लड़ा, सत्तर से लेकर लगातार 2003 तक उन्होंने चुनाव लड़े। तो कहने के धुरी बनी रही। फिर जब नब्बे के बाद पचासी, कांग्रेस वहाँ आखिरी बार जीती हर सिंह जी के नाम से पचासी में, पचासी से नब्बे तक वो विधायक रहे। नब्बे के बाद जब वो तिरानवे में लड़े कांग्रेस से, उनको हार मिली, बड़े पिताजी हमारे हार मिली, पहली बार बसपा का वहाँ से उदय हुआ, राम लखन सिंह जी जीते। अंठानवे फिर बड़े दाऊ चुनाव जीते। इसके उपरांत 2003 में हर सिंह जी समानता दल में चले गए और कांग्रेस से उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी। जब उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी तो उसके बाद से लगातार आप नब्बे से लेके अब तक कांग्रेस वहाँ से विजित नहीं हो पाई पिछले सात चुनावों से। तो दो बार तो एक बार हर सिंह जी के भाई अशोक सिंह जी, एक बार हर सिंह स्वयं लड़े, उसके बाद लगातार तोसर सिंह जी, फिर संगीता सिंह तिवारी जी, के पी एस तिवारी जी, सुधा सिंह जी, रामशंकर प्यासी जी चुनाव लड़े कि कहीं ना कहीं रामपुर जो है, मैं समझता हूँ कि बहुत पार्टीगत सीट ना होके बहुत व्यक्तिगत सीट है वो। व्यक्तिगत संबंध वहाँ बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे हमारे विरोधी ज़रूर हैं, लेकिन उनके भी तीन पीढ़ियों से पारिवारिक संबंध हैं, इसी वजह से उनको सफलता भी मिली। हमारे लोगों के भी बब्बा के ज़माने से लोगों से पीढ़ीगत संबंध है। तो कहीं ना कहीं रामपुर में पार्टीगत दलों का महत्व है, ऐसा नहीं कहता कि मैं दलों का महत्व नहीं है, उनके सिंबल का भी महत्व है, उनके टिकट का महत्व, उनके संगठन का महत्व है, लेकिन कहीं ना कहीं रामपुर में व्यक्तिगत परिवारों का भी महत्व है, इस पर कोई संदेह नहीं है।
व्यक्तिगत संबंध में अगर बात करें तो क्या कांग्रेस पार्टी भी व्यक्तिगत संबंधों के कारण पीछे हो जाती है? क्योंकि विक्रम सिंह के भी कांग्रेस में भी माने जाते हैं कि अच्छे संबंध।
हाँ, विक्रम सिंह जी के कांग्रेस में चूँकि निश्चित रूप से उनके बाबा साहब और पिताजी भी कांग्रेस में रहे हैं, कांग्रेस से विधायक निर्वाचित हुए और मुख्यमंत्री तक रहे वो तो संवित सरकार में, तो संबंध उनके निश्चित रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, संबंध अपनी जगह है, लेकिन जब पार्टी को अपनी सरकार बनाने की बात आएगी, सीटों को लेकर चर्चा आएगी, तो एक एक सीट दोनों दलों के लिए महत्वपूर्ण है। तो रामपुर सीट इस बार जैसे कांग्रेस ने फोकस किया है कि अभी आपको 9 मार्च को, 10 मार्च को दिग्विजय सिंह जी, माननीय दिग्विजय सिंह जी पूर्व मुख्यमंत्री आए थे, उन्होंने उनको कुछ ऐसी सीटें सौंपी गई हैं जो हम चार बार या उससे ज़्यादा आ रहे हैं, तो उनमें से सत्ता की एक सीट हमारे रामपुर भी है, रैगांव में थी, लेकिन रैगांव उपचुनाव में ये सीट हम जीत चुके हैं।
लगातार हार रहे हैं।
तो इस बार कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह जी के मार्गदर्शन में, कमलनाथ जी के नेतृत्व में, राहुल भैया के मार्गदर्शन में हम लोग ये सीट भी संगठनिक रूप से पूरी तरह से प्रयास करेंगे कि ये सीट भी हम कांग्रेस की झोली में डाल सकें। जो पिछले सात चुनावों से जो ये कलंक लगाया रामपुर की कांग्रेस नहीं जीतती है, उसको धोने का हम सब कार्यकर्ता मिलकर पूरे तन मन से प्रयास करेंगे और जो मेरी आहुति होगी छोटी बड़ी, वो हम डालने के लिए पूरी तरह से तत्पर हैं।
वो तमाम तैयारियाँ क्या हो पा रही हैं जो आने वाले विधानसभा के चुनाव में एक्टिव होकर कांग्रेस को करनी चाहिए?
निश्चित रूप से हम लोग पूरी तरह से जब दिग्विजय सिंह की जी जी की जो कार्यकर्ता बैठक हुई, उसमें मंडलम सेक्टर बूथ लेवल तक के कार्यकर्ता सब उपस्थित थे और तैयारियों को कहीं ना कहीं जोर मिला है, तैयारियों को बल मिला है और हम सब एकजुट होके पूरी तरह से बूथ लेवल से लेके जिला स्तर तक या विधानसभा स्तर तक।
जी, बीजेपी लगातार वहाँ पर एक्टिव है और ये कहें कि लगातार सत्ता में है, लेकिन वो तमाम कार्यों की अगर बात करें, कौन से प्रमुख कार्य मानते हैं विधानसभा क्षेत्र रामपुर में जो वहाँ के प्रमुख ज्वलंत मुद्दे हैं?
सबसे पहला तो ज्वलंत मुद्दा जो मैं मानता हूँ कि रामपुर हमारा ड्रॉट प्रोन एरिया है। एक सेंट्रल वाटर कमीशन की टीम सात आठ साल पहले आई थी, तो रामपुर को देश के अति जल दोहित क्षेत्र में उन्होंने माना था। तो सबसे प्रमुख मुद्दा जो है पेयजल और सिंचाई के साधनों का अभाव। अगर सिंचाई का साधन नहीं है तो हमारा किसान अन्नदाता जो है वो उत्पादन में पीछे रह जाता है। खर्चा लागत लगने के बावजूद भी कहीं ना कहीं उत्पादन में कमी, पानी की कमी की वजह से होती है। तो सबसे प्रमुख जो मुद्दा है वहाँ नहरों का सिंचाई का अभाव और उसी वजह से पेयजल की भी दिक्कतें अभी हम लोग वर्तमान में भी सामना कर रहे हैं। पेयजल की समस्या के लिए हम लोगों ने एक बाण सागर नहर के नाम से पार्टी से हट के एक बाण सागर जल लाओ संघर्ष समिति का निर्माण किया था और पिछले दो सालों में लगातार हम उसके ज्वलंत रूप से उसके मुद्दे उठाते रहे हैं। हमारा प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री जी से भी मिला, हमारे प्रतिनिधिमंडल ने करीब सौ ट्रैक्टर और हज़ार किसानों की रैली के साथ, दो हज़ार किसानों की रैली के साथ हम लोग सतना भी गए थे उसकी बाण सागर की नहरों की मांग के लिए और कहीं ना कहीं हमने उसका तकनीकी रूप से भी अध्ययन किया है। कुछ जो हमारे बाण सागर परियोजना में मित्र हैं उनसे भी अध्ययन किया है, तो उन्होंने वो बताया कि जो आपकी उनसठ गाँवों की मांगें हैं नहरों की, तो कहीं ना कहीं वो पानी आ भी सकता है तकनीकी रूप से। तो हम लोग ने सरकार से मांग रखी थी। माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी जब रैगांव उपचुनाव प्रचार के लिए आए थे तब भी उनसे मिलके हमने अपना मेमोरेंडम प्रतिनिधिमंडल ने सौंपा था। उन्होंने आश्वासन भी दिया था, लेकिन उसके बावजूद कोई कार्रवाई हो नहीं पाई है। ये बड़ा दुख का विषय है और स्थानीय विधायक मुझे लगता है कि कोई रुचि नहीं दिखा रहे उसमें, ये बहुत दुख का विषय है। जबकि उनके पिताजी पिछली कार्यकाल में 2013 से 18 में वो इसी विभाग के, जिस विभाग की हम लोगों की मांग है, जल संसाधन विभाग के राज्य मंत्री भी हुए थे, लेकिन और उसी समय उस बाण सागर की जो बहुत ही नहर परियोजना है उसी समय का प्रोजेक्ट है, लेकिन उन्होंने भी कोई मांग नहीं रखी क्षेत्र की ओर से। तो कहीं ना कहीं हम बाण सागर की नहरें, डूब क्षेत्र, जबकि हमारा सतना जिले के सबसे ज़्यादा डूब क्षेत्र है, उसके बावजूद तमाम सारी नहरें रीवा में ज़्यादा आ गई। रीवा में आपका नई गढ़ी हमारी बाण सागर बहुत ही नहर से सिंचित हो रहा है, रीवा में आपका गुड़ सिंचित हो रहा है, रीवा में सिमरिया सिंचित हो रहा है, रीवा में सिरमौर सिंचित हो रहा है। बट डूब क्षेत्र अधिक होने के बावजूद हम कहीं ना कहीं रामपुर दक्षिणी का भूभाग या रामपुर का साठ पैंसठ प्रतिशत भूभाग अभी भी सिंचाई सुविधा से वंचित है। पहला मुद्दा ये था। दूसरा मुद्दा, रामपुर में मुख्यालय सहित तमाम जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं उनमें स्वास्थ्य स्वास्थ्य का अभाव है। डॉक्टरों की पदस्थापना नहीं थी। डॉक्टरों की पदस्थापना होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं सरकार ये विश्वास दिलाने में कमतर रही कि रामपुर का जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है तीस बिस्तर का, उसको उन्नयन नहीं हो पाया। कहीं ना कहीं हम सरकार विफल रही कि स्वास्थ्य सेवा यहाँ पूरी तरह से मिलेगी। डॉक्टरों की भी कमी है, नर्सिंग स्टाफ की कमी है और कहीं ना कहीं स्वास्थ्य सेवा के मामले में शायद ज़िले में हम सबसे पिछड़े हैं। उसके बाद शिक्षा के क्षेत्र में देखें तो शिक्षा के क्षेत्र में भी रामपुर तमाम सारी हायर सेकेंडरी हाई स्कूल जो होनी चाहिए थी वो भी अभी तक नहीं हो पाई है। तो ये ज्वलंत मुद्दे हैं। हमारे यहाँ रामपुर में 2008 में कॉलेज खुल गया था। 2008 से आज 2023 15 साल हो गए। 15 सालों में सिर्फ हम ए, कला आर्ट संकाय के तीन चार विषय प्रारंभ कर सके हैं। ना वहाँ पे साइंस का संकाय है और ना ही कॉमर्स का संकाय है और ना पीजी कॉलेज हो पाया है। तो ये सब ज्वलंत मुद्दे हैं जो रामपुर के विकास को कहीं ना कहीं सतना जिले में हम सबसे पिछड़ा महसूस कर रहे हैं।
ठीक है, अंतिम सवाल, 2023 के विधानसभा चुनाव में रोहित कांत सिंह किस भूमिका में देखे जा सकते हैं?
2023 के विधानसभा चुनाव में सबसे पहले तो मैं एक पार्टी का निष्ठावान कार्यकर्ता हूँ और जब जो हमारे पूर्व सोशलिस्ट में या भारतीय जनता पार्टी में रहे हैं तो उसके बावजूद जब मैंने कांग्रेस ज्वाइन की परिस्थितियों वश, तो बड़े पिताजी का एक ही कहना था जब मैं ज्वाइन करके आया तो जिस दल में रहना निष्ठा से रहना, जब तक बहुत आत्मसम्मान या आत्म स्वाभिमान की दिक्कत ना हो तब तक कोई दल बहुत जल्दी नहीं छोड़ना। तो वो मेरे लिए मूल मंत्र है। तो मैं निष्ठावान कांग्रेस की तरह, हाँ टिकट की अपेक्षा है क्योंकि मैंने पिछले आठ सालों में मेहनत भी की है, लोगों के दुख सुख में जो छोटा बड़ा मुझसे हो सका करने का प्रयास भी किया है। तो कहीं ना कहीं टिकट की चाह है और शायद अब कहना नहीं चाहिए बट अतिशयोक्ति नहीं होगी कि शायद कांग्रेस की ओर से सबसे मजबूती से लड़ने में हम लोग सक्षम हैं। और या इसके बाद पार्टी इसको टिकट देती है, निष्ठावान कार्यकर्ता की तरह हम लोग पार्टी से जिताने के लिए पहले भी कहा कि प्राण पट से जुट जाएंगे और ये सीट इस बार कांग्रेस की झोली में डालनी है, ऐसा हमारा संकल्प है।
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ रोहित कांत सिंह, जिनका सीधे तौर पे स्पष्ट तौर पे ये कहना था कि यहाँ के वो तमाम ज्वलंत मुद्दे जिनको लेकर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में होते हुए भी वो काम नहीं कर पाई, और कहना है कि एक निष्ठावान कार्यकर्ता के रूप में कांग्रेस के साथ हमेशा रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
Update sponsored by Ashish Tech Skills, ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.